Praise you Jesus, thank you Lord. आज सुबह के समय फिर एक बार परमेश्वर के संगति में एक और बार मिल के आने के लिए परमेश्वर एक अच्छा अवसर खोला, इसलिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। पिछले दिनों में परमेश्वर के वचनों से कलीसिया के बारे में ध्यान करने के लिए परमेश्वर हमको सहायता दिया। कलीसिया के बारे में हम लोग ध्यान कर रहे थे, कलीसियाओं के सदस्यों के नामीकरण के बारे में, नहीं तो naming of the members of the church, कलीसिया के सदस्यों का नामीकरण किस तरीके से बाइबल में कहा गया है। उसमें पहली यही अनुभव में हमने देखा, विश्वासियों के बारे में हमने देखा, फिर चेलों के बारे में हमने देखा, फिर हमने देखा अ, अ, भक्तों के बारे में, सेंट्स के बारे में, पवित्र लोगों के बारे में। आज भी उसी के बारे में थोड़ा, अ, अ, बोलकर मैं आज उस टॉपिक को बंद करना चाहता हूँ। भजन संहिता 106 के 16, Psalms 106 वर्स 16, भजन संहिता 106 का 16वां वचन। Thank you jesus. और अहरोन के बा-, विषय में दाहा, दाहा, दाहा की लिखा है ना, ठीक है। वहां पे एक, अ, भजन संहिता एक सौ छह, एक सौ छह की सोलहवां वचन में देख सकते हैं, मूसा और अहरोन के विरुद्ध कौन है? इस्राएलियों के भी लोगों से कुछ लोग किसके विरुद्ध? पवित्र व्यक्तियों के विरुद्ध खड़े होना शुरू किए, नहीं तो पवित्र लोगों के विरुद्ध में कुड़कुड़ाना शुरू किए, नहीं तो पवित्र लोगों की सेवकाई को क्या किए, तुच्छ मानना शुरू किए। इसलिए आज हमें मालूम करना चाहिए, ब-, कलीसिया के अंदर भी ऐसे भी लोग हैं जो पवित्र लोगों के हिसाब से रिप्रेजेंटेशन पाने के बाद, परमेश्वर का पवित्र झुंड बनने के बाद, वो लोग दूसरों की अभिषेक को देखकर, मतलब दूसरों की सेवकाई को देखकर वो लोग उनको क्या कर रहे हैं, तुच्छ मानने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे लोग भी हैं कलीसिया के अंदर। इसलिए बाइबल यहां पे बताता है 106 की 16, उनकी जैसे ना बनो। किनकी जैसे? परमेश्वर के दासों के, नहीं तो परमेश्वर की सेवकों को के वि-, अ, को कुड़कुड़ाते जैसी एक मनोभाव आत्मिक व्यक्ति के जीवन में नहीं होना चाहिए। इसको अच्छी तरीके से पढ़ने के लिए, अ, नंबर्स 16 का पहले वचन से अगर हम लोग पढ़ेंगे तो देख सकते हैं। नंबर्स सोलहवीं अध्याय, गिनती की पुस्तक सोलहवीं अध्याय उसकी पहली वचन से। हाँ, और हाँ, प्रेज यू jesus. देखा ना, वहां पे बताया गया अनुभव में देखे सारे groupism, group, making a group. अरे परमेश्वर ने एक झुंड को तैयार करके रखने के बाद उसी झुंड को परमेश्वर पवित्र जन, नहीं तो सेंट्स, भक्त, पवित्र लोगों के नामीकरण से परमेश्वर कलीसिया में योगदान देने के बाद कलीसिया के अंदर भिन्नता दिखाकर ग्रुपिज्म दिखाने वाले लोगों के बारे में यहां पे लिखा गया। कौन? कोरह और उनके संतान। वो लोग क्या किए, कितने लोगों को लिए, कम से कम 250 इसराइलियों को मिलाकर वो लोग को ग्रुप बनाकर क्या किए, किसके विरुद्ध खड़े हुए? परमेश्वर के सेवक मूसा और अहरोन के विरुद्ध खड़े हुए। हेलो, कलीसिया के अंदर ये स्पिरिट तोड़ना चाहिए, टूट जाना चाहिए। Groupism is not from God. परमेश्वर से कभी ग्रुपिज्म नहीं होती। परमेश्वर एक ग्रुप बना के रखे हैं, बनाने के बाद मनुष्य फिर एक ग्रुप बना के अलग करने की जरूरत है ही नहीं, वो परमेश्वर के वचन के विरुद्ध है। अरे सबको सेवकाई का, सेवकाई का क्या बोलते हैं महत्व अलग-अलग तरीके से। मूसा को जो सेवकाई का तत्व है वो एक साधारण इसराइली को नहीं रह सकता है। और हारून के ऊपर जो सेवकाई का दायित्व है वो एक लेवी के जीवन में वैसा नहीं रहता, थोड़ा भिन्नता रहेगी। अब सेवक को ही वो दिया है, मुझे क्यों नहीं दिया है बोलकर भिन्नता लाने की कोशिश नहीं करना चाहिए। ये पवित्र लोगों के बीच में होने वाली एक घटना है। तो क्या हुआ, कोरह और उनके संतान क्या किए, कितने इसराइलियों को मिल, मिलाकर वो लोग एक ग्रुप बनाकर इनका विरुद्ध आना शुरू किया। क्या हुआ, तुरंत परमेश्वर ने क्या कर दिया, जमीन को तोड़कर इनको जमीन के अंदर के अंदर लेकर हड़प देने के हिसाब से परमेश्वर उनके ऊपर जजमेंट लाए, न्याय विधि लाए। हेलो, हम पवित्र लोग हैं, हमें परमेश्वर कलीसिया के अंदर हमें नामीकरण करके रखे हैं। हमें परमेश्वर एक, एक प्रत्येक सेपरेट ग्रुप के हिसाब में रखने के बाद किसी दूसरे व्यक्ति के, कलीसिया के किसी दूसरे व्यक्ति के ऊपर कुड़कुड़ा कर, नहीं तो किसी दूसरे व्यक्ति के सेवका अभिषेक आत्मिकता को देखकर हमें तुच्छ मानना नहीं चाहिए। हेलो, आज के जमाने में कलीसिया के अंदर यही एक प्रॉब्लम खड़े हो जाता है। क्या आत्मिकता में दो भाई एक साथ कलीसिया में आते हैं तो एक थोड़े अधिक प्रार्थना में, एक थोड़ा आत्मिकता में ज्यादा, एक के निकट बहुत सारे लोग आत्मिक विषय पूछने के लिए आते हैं, दूसरे के पास आते नहीं है। तो इसके अंदर मनोभाव आता है कि उसके पास जाते मेरे पास आता नहीं है, और तुरंत नेक्स्ट वीक में क्या कर देगा, ये एक नया कलीसिया स्टार्ट कर देगा। ग्रुपिज्म।
हेलो, कोरह लेवी है, परमेश्वर अभिषेक किए हैं लेवियों को क्या सेवकाई के लिए, मगर सेवकाई के मकसद में किसी दूसरे के ऊपर नहीं तो किसी दूसरे सेवक, सेवक का श्रेष्ठता को देकर तुम तुच्छ मानकर लोगों को अलग करके अलग करने की कोशिश मत करो। वो परमेश्वर के वचन के विरुद्ध है, क्योंकि ऐसी आत्माओं की प्रभाव कलीसिया के अंदर शैतान दे सकती है। क्यों? कैसा शैतान का मकसद क्या है? भिन्नता लाने के। स्वामी स्त्री के बीच में क्यों जब शादी करते हैं वो क्या प्यार, क्या हमदर्दी, वो मिलके खाते हैं, मिलके जाते हैं, मिलके घूमते हैं, मिलके सब करते हैं, वाह, ओ उनको देखने से वाह अभी स्वर्ग उतर आया। एक दो साल जाने के बाद क्या होने लगता है? Hallelujah, praise Lord. तीन चार साल बाद होने के, के बाद क्या होने थे, जो घर के अंदर की जो बर्तनें हैं वो घर के बाहर उड़ने लगते हैं। वाह, सेवकाई की परिवर्तन। क्यों? जब शादी किए तब उनके अंदर जो मिलाव थी वो पांच साल के बाद क्यों वो मिलाव नहीं रुक सकती? क्योंकि उसके बीच में बहुत सारे चीज क्या हुए, प्रोमिनेंट आके प्रोमिनेंट होकर घुस आए और उसको क्या नहीं किए, भगाए नहीं। हेलो, पवित्र लोगों को उस चीजों के बारे में क्या करना है, गुरुत्व देना चाहिए। मगर इधर देख सकते हैं मूसा और एलिय्याह कुछ नहीं कर रहे, बस परमेश्वर के निकट क्या किया, समर्पण करके परमेश्वर के सन्निधि में दुआ कर रहे हैं। परमेश्वर कोरह और उनके संतानों को क्या कर दिया, विनष्ट कर दिए, सोचे भी नहीं वो लेवीय हैं। हेलो, इसलिए आज मैं परमेश्वर के कलीसिया को एक ही बात मैं बोलना चाह रहा हूं, परमेश्वर हमें पवित्र झुंड बनाए। पवित्र झुंड बनाने के बाद अपने फायदों के लिए, अपने मकसदों के लिए ग्रुपिज्म मत बनाओ। वो बिब्लिकली अगेंस्ट है, वो परमेश्वर के विरुद्ध है। उसके उ, उ, वो काम कोरह और उनके संतान करने के द्वारा उनका नामो निशान मिट गया, उनके ऊपर क्या जजमेंट उतर आया, वो हमारे ऊपर नहीं आना चाहिए। इसलिए यहां पे भजन संहिता हमें व्यक्त रीति से बताता है, हमारे विरुद्ध लोग आते वक्त भी हमें परमेश्वर के ऊपर आधारित होना चाहिए। परमेश्वर, अ, जो विरोधी लोगों का हिस्सा परमेश्वर देख लेंगे। इसी, इसीलिए कलीसिया नहीं तोड़ना चाहिए। कलीसिया नहीं तो कि-, को-, कलीसिया के अंदर ग्रुपिज्म नहीं बनाना चाहिए। कब ग्रुप आता है? ग्रुप की सृष्टि कब होती है? जब अच्छा और बुरा के बारे में फैसला आता है। हेलो, डिसीजन गुड और बैड के बारे में आता है, अच्छा या बुरा, इसीलिए तो ग्रुप आते हैं। सब अच्छा है तो क्यों ग्रुप आएगा? सब बुरा है तो क्यों ग्रुप आएगा?
कोरह और उनके संतानों को मालूम नहीं है क्या परमेश्वर इनसे पहले, किनसे? कोरह और उनके संतानों से पहले ही परमेश्वर किनको बुलाए हैं? अहरोन और, अ, मूसा को परमेश्वर बुलाए। अहरोन से पहले किसको परमेश्वर बुलाए? मूसा को बुलाए हैं। वो प्रायोरिटी उनको मालूम रहना चाहिए। जो पहले आए वो पहले हैं, जो पीछे आए वो पीछे हैं। क्यों पहले आए ही व्यक्तियों को देखकर कुड़कुड़ा के पीछे आया हुआ व्यक्ति पहला बनने के लिए क्यों कोशिश कर रहे हैं? ग्रुपिज्म, ग्रुपिज्म। इसीलिए कलीसिया के अंदर नो ग्रुप। कलीसिया के अंदर ग्रुप क्यों बनता है? क्योंकि आत्मिक चीजों के बारे में छोड़कर अनात्मिक चीजों के बारे में बात करने लगते हैं, इसलिए ग्रुप आ जाता है, है ना। कोरिन्थिया के किताब में क्यों ग्रुपिज्म आया? क्योंकि वो लोग वचनों के बारे में नहीं सोच रहे थे। वो लोग क्या, किसके बारे में? pastor जी के बारे में सोच रहे थे। चिंता वचन के बारे में, क्या वचन बोले उसके बारे में नहीं, क्या वचन के गहराई में गए वो कुछ चिंता नहीं। क्या बोल रहे हैं वो pastor जी अच्छा वचन बोले, ये pastor जी अच्छा वचन बोले, ये pastor जी गहरा बोलते हैं, ये pastor जी ऊपरी ऊपरी बोलते हैं, इसलिए मुझे वो pastor पसंद है, ये pastor पसंद नहीं। Groupism inside the church. पौलुस क्या कर रहे हैं? परमेश्वर की वचन घोषणा कर कर उस ग्रुप, ग्रुपिज्म की शक्ति को तोड़ डाल रहे, निचोड़ डाल रहे, ताकि वो परमेश्वर के ग्रुप बने। हालेलुया। ग्रुपिज्म की सा-, आ-, आत्मा आ सकती है, आ नहीं सकती है बोल के नहीं बोलता, आ सकती है, मगर आत्मिक लोगों को क्या करना चाहिए? वो जानकर पहचान कर तोड़ना चाहिए। आत्मिक चीजों से अनात्मिक चीजों को क-, कलीसिया के अंदर डिस्कस मत करो। कलीसिया ऐसी एक जगह है जहां पे आत्मिक चीजों के बारे में डिसाइड, डि-, डिसीजन लेने वाली एक जगह, जगह है ना। आत्मिक चीजों में डिसीजन लेते वक्त, आत्मिक चीजों के बारे में सोचते वक्त कहां भिन्नता आ सकती है? नहीं आ सकती, क्योंकि आत्मिक चीजों में नियंत्रण परमेश्वर की पवित्र आत्मा की शक्ति है। एक आत्मा, एक वचन, एक सुसमाचार, एक christ, एक यीशु, एक बपतिस्मा, एक वचन, एक कलीसिया। तो भिन्नता कहां पे आई? अनात्मिक चीज घुसाने पर। इसलिए अनात्मिक चीजों को यीशु मसीह के नाम में अभी इसी वक्त हमारे अंदर से दूर कीजिए बोलकर प्रार्थना करता हूं। अनात्मिकता क्या कर सकता है? पवित्र लोगों के अंदर से हमें अलग करके परमेश्वर की शिक्षा विधि हमारे ऊपर गिरने के हिसाब से हम अपने आप को मोड़ने के मोड़ में ला रहे। इसलिए मैं आज सुबह परमेश्वर के वचन से मैं वह बोलने, बोलने वाला एक चीज है, परमेश्वर के विरुद्ध ना बनो।
पवित्र लोग पवित्र लोगों के हिसाब से जीने की कोशिश करो। हो सकता है अभिषेक के भिन्नता हो सकती है, सेवकाई की भिन्नता दिखाई दे सकती है, नहीं तो आत्मिकता में भिन्नता दिख, दिख, दिखाई दे सकती है। ऐसा नहीं है कि जो वो अहरोन के ऊपर जो अभिषेक है वो हम नहीं पा सकते, हम भी पा सकते हैं। क्या करना चाहिए? हमें भी डेडिकेशन की जरूरत है, समय खर्चा करने की जरूरत है। अरे अहरोन चालीस दिन चालीस रात तक परमेश्वर के निकट बैठा, खा, खाना पीना छोड़कर परमेश्वर के निकट बैठकर उपवास करके परमेश्वर के निकट से व्यवस्था लेके आने की हिसाब से अपने जीवन को मोड़ सका। उस रीति से परमेश्वर उसको अभिषेक कर सकते। उसके द-, उसके बे-, उसके चेले, नहीं तो उसका शिष्य कौन? यहोशुआ। उसके जीवन में देखो, वो भी क्या किया, ऊपर तक तो नहीं गया, पहाड़ के ऊपर तक तो नहीं गया, पहाड़ के नीचे तौर पर खड़े होकर उसने भी क्या किया, उपवास और प्रार्थना के द्वारा बिना खाए बिना, मेरा गुरु गया है, मैं जिसका, मैं जिसका चे-, मैं जिसका चेला बना हूं वो प्रार्थना विनती के लिए गया, मैं भी यहां पे बैठ के क्या करूंगा प्रार्थना। किसी ने उसको बोला नहीं, किसी ने बोला क्या? नहीं। उसने क्या किया, पहाड़ के नीचे तल पर, नहीं तो बीच वाले तल पर रुक कर उसने क्या किया, परमेश्वर की वहां क्या महत्व चीज है उसके बारे में वो सोच, इसलिए उसको भी परमेश्वर भिन्न रीति से अभिषेक किए। और अहरोन के बारे में सोचा, अहरोन क्या किया, नीचे नीचे रुककर लोगों को क्या किया, मूर्ति पूजा करने के लिए मनुष्य को क्या कर दिया, तर घुमा, घुमा दिया। अब गलती किसकी है? हेलो, अहरोन अभिषेक पाया हुआ व्यक्ति है, अब अहरोन परमेश्वर के द्वारा बुलाए, फिर उसके अंदर कैसे ये तत्व आया कि मूर्ति पूजा, मूर्ति को बनाने के लिए, मूर्ति को तैयार करने के लिए क्यों लोगों को अपने सोना मांगने की मकसद दिलवाया? क्योंकि जो पुराने रीति रिवाजें थी, नहीं तो पुराने जो ग्रुप की शक्ति थी वो उसके अंदर थी, वो उसको कंट्रोल नहीं कर सका। अकंट्रोल, कंट्रोल ना करने पर वो शक्ति बाहर निकल आया और लोगों के अंदर काम करने लगा, और लोग क्या मूर्ति पूजक बन गए। हेलो, हम जब भी किसी को ग्रुपिज्म में लेके आ रहे हैं, हम उनको क्या कर रहे हैं, मूर्ति पूजा करने के लिए उनको तैयार कर रहे हैं। परमेश्वर से आज, परमेश्वर से अधिक जिस चीज को हम गुरुत्व देते वो हमारा मूर्ति है। हेलो, कोरह और उनके संतान क्या किए, वो लोग ग्रुपिज्म बनाना शुरू किए। क्या? अरे दो, दो, दो अहरोन और मूसा की बातें हम क्या सुने, हमारा बात भी सुनना चाहिए, हम भी विश्वासी हैं। वो लोग एक मूर्ति को तैयार करने का शुरू किए, मनुष्य मूर्ति। परमेश्वर उस मनुष्य मूर्ति को क्या करे, एक ही साथ तोड़ गिरा डाले।
सो, पवित्र लोगों के बीच में ग्रुपिज्म नहीं आना चाहिए। वो ग्रुपिज्म लोगों के अंदर क्या कर सकता है? दूसरा आत्मा, दूसरा परमेश्वर, दूसरा मूर्ति, दूसरा शक्ति, दूसरा प्रभाव ला सकता है। इसीलिए उस प्रभाव को तोड़ने के लिए परमेश्वर क्या कर सकते हैं? अपने वचनों से बोले, पवित्र लोग पवित्र बन के रुको। थिंक अबाउट स्पिरिचुअल थिंग्स, आत्मिक चीजों के बारे में गुरुत्व दो, आत्मिक चीजों के बारे में डिसीजंस लो, आत्मिक चीजों के बारे में गुरुत्वीकरण करके कलीसिया को बढ़ाने की कोशिश करो। कलीसिया क्लब नहीं है। आजकल का सबका सोच विचार कलीसिया क्लब, क्लब बन गया। इसीलिए डिस्को लाइट्स, डिस्को ड्रेस, सब डिस्को डिस्को, गाने भी डिस्को, ताली भी डिस्को, वचन भी डिस्को, प्रेज लॉर्ड भी डिस्को, सब डिस्को डिस्को। डिस्को में क्या होती है? पहले बहुत अच्छा रहता है, आखिरी दम पर पैसों के लिए झगड़ा, कुड़कुड़ाना, प्रायोरिटी, ग्रुपिज्म, वो कलीसिया के अंदर नहीं होना चाहिए। इसलिए परमेश्वर व्यक्ति रीति से बोलते हैं, हम पवित्र लोग हैं, हमें परमेश्वर कलीसिया के अंदर ऐड किए हैं। हमारा मकसद एक आत्मा, एक वचन, एक परमेश्वर, एक कलीसिया, एक शरीर। उससे, उससे अधिक जो कुछ भी हम जाए वो हमारे ऊपर क्या ला सकता है? जजमेंट ला सकता है। बी अवेयर ऑफ इट, उसके बारे में ज्ञात रहो। Praise you jesus. इसलिए याजकों का वस्त्र में भिन्नता थी, हाँ या ना? अहरोन की वस्त्र भिन्न थी, अहरोन के बच्चों की वस्त्र भिन्न थी, लेवियों का वस्त्र भिन्न थी, साधारण लेवी के वस्त्र भिन्न थी। क्यों वो कैटेगराइजेशन क्यों परमेश्वर दिए? क्योंकि एक एक व्यक्ति की आत्मिकता और एक एक व्यक्ति की जीवन की चर, जीवन की शैली भिन्न भिन्न रीति से, सबको एक जैसा टैलेंट नहीं मिलता। एक को पांच तोड़ा, एक को तीन तोड़ा, ए, ए, सॉरी एक को दो तोड़ा, दूसरे को एक तोड़ा। seperation है। क्यों? हमारा रिसीविंग कैपेसिटी के हिसाब से। जब हमारा टंकी एक हजार लीटर का है तो पंद्रह हजार का क्यों सोच रहे हो? एक हजार में तृप्त रहने की कोशिश करो। एक हजार से अधिक हुआ टैंक फट सकती है, लीक हो सकती है। अधिक करने के लिए क्या करना? हमारा टैंक को एक्सपैंड करना चाहिए, बड़ा करना चाहिए। वो कलीसिया के अंदर आत्मिक तौर पर हम बड़ा कर सकते हैं, कुड़कुड़ा के नहीं बड़ा करना। आत्मिक चीजों में गुरुत्व देकर, आत्मिक समर्पण में आने के बाद, आत्मिक दर्शन में आने पर, आत्मिकता में परमेश्वर के साथ रिश्ता काटने पर हमारा भी एक्सपैंड हो सकता है, हम भी बढ़ोतरी पा सकते हैं। वो परमेश्वर पवित्र लोगों को आज सचेतन देके बोल रहे हैं, हमें कलीसिया के अंदर परमेश्वर क्यों लाके रखें? ताकि दिन भर दिन हम एबंडेंस ग्रोथ में आए।
हालेलुया। जो मुझ पर विश्वास करे वो समृद्धि जीवन पाए, एबंडेंस लाइफ। एबंडेंस का मतलब क्या है? Increase, increase, increase. How? कैसे इंक्रीज? आत्मिक चीजों में गुरुत्व देना शुरू करो, आत्मिकता में चलना शुरू करो, आत्मिकता में केंद्रित होना शुरू करो, आत्मिकता के लिए समय खर्चा करना शुरू करो, आत्मिक चीजों के लिए दर्शन देना शुरू करो। ऑटोमेटिक तेरे अंदर एबंडेंस होगी। अरे मूसा को जो मिली है वो तुझे भी मिल सकती है, बाई फोर्स लेने वाली चीज नहीं है। हेलो, परमेश्वर के निकट बाई फोर्स नहीं है। हालेलुया। इसीलिए परमेश्वर के दे-, परमेश्वर के निकट जाकर बाई फोर्स लेकर, रेबेलियन होकर, विरुद्ध होकर बाई फोर्स खींचने की कोशिश मत करो। वो हमें बहुत दर्दनाक होगी, वो हमारा जीवन को भी ले सकता है, हमें मौत भी कर, मौत भी ला सकता है। So be aware of it. उस चीज के बारे में हमें बहुत गुरुत्व देनी चाहिए। वही चीज भजन संहिता 106 की 16 में बताया गया है। वो लोग उनके विरुद्ध है, उनका क्या हुआ? नामो निशान भी मिट गया। अब भजन संहिता 34 की 9 देखो, Psalms 34 verse 9. Thank you Jesus. अखराधिक सियानो। Yes, आमीन। देखा ना, परमेश्वर की भय मानो पवित्र लोगों। किसकी भय करनी चाहिए हमें? अरे शैतान की भय नहीं कर, पवित्र लोगों को होनी चाहिए, परमेश्वर की भय होनी चाहिए। कौन है हमारा परमेश्वर? हमारा परमेश्वर एक मूर्ति नहीं है, एक रिवाज नहीं है, एक व्यक्ति है, सामर्थ्य परमेश्वर है हमारा परमेश्वर। इसीलिए fear the Lord, O you saint. पवित्र लोगों, किसको भय करो? परमेश्वर को भय करो। लोगों को परमेश्वर के ऊपर भयभीत होने के लिए तुम तैयार करो। अरे जब तुम भय नहीं होगे तो तुम्हारे बच्चे कैसे भयभीत होंगे? जब तुम्हारे बच्चे भयभीत नहीं होंगे लोग कैसे भयभीत होंगे? जब लोग भयभीत नहीं होंगे तब कलीसिया कैसी भयभीत नहीं होगी? कलीसिया भयभीत नहीं होगी तो बाहरी लोग कैसे भयभीत नहीं होंगे? हेलो, फियर द लॉर्ड, परमेश्वर को भय करो। हमारे अंदर परमेश्वर के विषय में भय रहना चाहिए। क्यों? परमेश्वर कौन है? जलता हुआ अग्नि। आग के सामने डांस करने से नहीं जलोगे क्या?
आग के सा-, आग के सामने जाकर पेट्रोल के, पेट्रोल के साथ खेलोगे तो जगह जलोगे नहीं, जलोगे। फियर, परमेश्वर के सन्निधि में भय के साथ परमेश्वर को आराधना करो। जीवन यापन भय के अनुसार जीवन यापन करो, बातें भय के अनुसार करो, सेवकाई भय के अनुसार करो। फियर, फियर, फियर। हाँ, प्रेज यू jesus. परमेश्वर के विषय में हम भयभीत होना जरूरी है, क्योंकि मैं परमेश्वर के विश्वासी हूं। इसका अर्थ यह नहीं कि परमेश्वर मेरा सब कुछ है तो मैं कुछ भी कर सकता हूं, यह नहीं है उसका अर्थ। हमें कुछ लिमिटेशंस है, कुछ लिमिटे-, लिमिटेशंस के अंदर परमेश्वर हमें रखे हैं। इसीलिए पवित्र कलीसिया को ब-, क्या करना चाहिए? भय, भय कलीसिया के अंदर होनी चाहिए। जो गाना हम गाते हैं, जो ताली हम बजाते हैं, जो आराधना हम करते हैं, वो स्टेज शो नहीं है, पब्लिक शो नहीं है। इसलिए यशायाह के किताब छठवां अध्याय में देख सकते हैं, दूतागण परमेश्वर को आराधना करते वक्त उनका भय इतना गहरी थी कि वो लोग परमेश्वर के सामने खड़े भी नहीं हो पा रहे थे। परमेश्वर की पवित्रता के सामने वो लोग कितना, सिंहासन के सामने कैसे, कितना, कितना गुरुत्व रीति से, सिक्योर्ड रीति से वो, वो दर्शन कौन देख रहा है? परमेश्वर के दास यशायाह देख रहे हैं। यशायाह कहाँ पे? मिट्टी में, जमीन में रुक कर ये दर्शन को देखते वक्त, अरे दूताओं का आराधना देखकर, परमेश्वर के सिंहासन देखकर, तब यशायाह को पता चले, हे हयो हयो, रेच्ड मैन I am, अपवित्र मनुष्य हूँ मैं, अपवित्र लोगों के बीच में हूँ मैं, अपिव-, अपवित्र, अ, क्या बोलते हैं, टंग लेकर मैं बैठा हूँ। I am a man with unclean tongue. कैसा पता चला? अरे देवदा, देवदूतों का आराधना की भयभीतता, भयभक्ति को देखते वक्त अरे इसको डर लग गया। क्यों जानते हो? यशायाह का सिस्टम क्या था जानते हो? यशायाह किसके राजा, किसके, किसके यहाँ के pastor थे जानते हो? यशायाह, यशायाह उसिया, उसिया राजा के च-, उसिया राजा के घर के pastor थे, नहीं तो प्राइवेट pastor ऑफ उसिया राजा। क्योंकि उसिया राजा को क्या हुआ था? कुष्ठ रोग हो गया था, हाँ या ना? तो उसको कोई सेवकाई करने के लिए नहीं, इसलिए उसने क्या कर दिया? pastor जी को खरीद दिया। तो pastor जी की सेवकाई कहाँ? राजा के घर में। अब राजा के घर में कौन विश्वासी? राजा के दरबार के लोग। तो कहाँ आत्मिकता? अगर पैसा मिलना है तो राजा को कैसे वचन बोलना पड़ेगा?
हाँ <laughs> आशीष वाले ने राजा को ऊंचा चढ़ा के बोलना चाहिए पड़ेगा, तो ये राजा क्या करेगा? पैसा वैसा देगा। सोचो हेरोदिया के जैसे राजा को यूहन्ना जाकर बोल सकता है, तू जो नहीं, तू जो, जो किया, जो शादी तू किया है, तेरी अपने भा, भाई के बीवी को लेके आया है, वो, वो गलत है, परमेश्वर के वचन के विरुद्ध है, तू कर रहा है वो सही नहीं है। ऐसे बोलते हैं तो राजा के निकट क्या कर सकते हैं? ऐसा ही है क्या? कॉम्प्रोमाइज्ड प्रीचिंग, कॉम्प्रोमाइज, अपने, अपने फायदों के लिए लोग कॉम्प्रोमाइज हो सकते हैं। जब कॉम्प्रोमाइज के साथ जीवन जब, अरे उसिया कौन सा साधारण व्यक्ति था सोच रहे हो? उसिया किया हुआ पाप क्या था जानते हो? वो परमेश्वर के मंदिर में, नहीं तो जो याजकों लोग, जो याजक लोग जाके करने वाली सेवकाई राजा जाकर क्या किया, करने की कोशिश किया। देखो वो सोचा क्या जानते ना, वो कौन सेवक क्या, याजक क्या, मैं भी याजक हूं, मैं भी कुछ कर सकता हूं, जा गया, क्या हुआ? फिर कभी उसको परमेश्वर के मंदिर के अंदर प्रवेश होने की, नहीं तो परमेश्वर के झुंड के अंदर प्रवेश होने की अनुमति भी परमेश्वर उसको नहीं दिए, गेट आउट कर दिए उसको। ऐसे लोगों के निकट परमेश्वर के दास कौन गए? यशायाह गए प्रार्थना आराधना करने के लिए, उसको आत्मिक रीति से बढ़ोतरी देने के लिए। मगर क्या हुआ? यशायाह खुद कॉम्प्रोमाइज बन गया। तब परमेश्वर ने क्या किया? उसिया को मार दिया, उसिया की जान ले ली। तब किसको दर्शन आ गया? हालेलुया। अरे कुछ चीजें हमसे निकल जाने से ही, कुछ आशीषें हमसे हट जाने से ही हमें दर्शन आने लगेंगे। तो इतने दिन तक यशायाह को दर्शन ना आने की रुकावट कौन थी? आ, तेरे अंदर कुछ ना कुछ परमेश्वर को छोड़कर कुछ ना कुछ भी राजा है तो तेरा दर्शन क्या नहीं होगा, तेरे निकट नहीं आएगा। There is something that hindering your vision, your mission. Either it should be Jesus, हो तो वो परमेश्वर यीशु मसीह राजा होना चाहिए, नहीं तो और कुछ चीज वो राजा बन के रहना चाहिए। इसीलिए बाइबल भजन संहिता 34 के 9 कहते हैं, परमेश्वर को भयभीत करो। अगर परमेश्वर को भयभीत करते हो तो तुम्हें मालूम है तुम्हारा राजा परमेश्वर है। लोग क्यों राजाओं को डरते थे? डर के द्वारा लोग क्या करते थे? टैक्स पे करते थे। हाँ या ना? डर के द्वारा, किसको डर के? राजा के विरुद्ध कभी बात नहीं करते। उतना क्यों, हमारे जो कोर्ट के जो मैजिस्ट्रेट हैं, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट, उ, जो दम, दम के बारे में ज्यादा बात करता है ना, मैं किसी को कुछ भी बोल सकता, अरे दम है तो मैजिस्ट्रेट के सामने जाकर एक बार, एक बार, एक ही बार उसके गाड़ी के सामने बा-, जाकर दो गाली बक के आओ, बस दो गाली, गंदी गाली मत दो, अच्छी गाली दो, अरे कुत्ते, इतना ही बोलो, क्या होगा? नेक्स्ट डे इसका हिसाब किताब मैजिस्ट्रेट देख लेगा। क्यों? उसकी पदवी, उसकी श्रेष्ठता इतनी बड़ी है कि वो एक डिस्ट्रिक्ट का सुप्रीमेसी में है, अधिकार में है। उस व्यक्ति को सामने जाकर अरे कुत्ते बोलने से किसको, किसके विरुद्ध बन रहा है? उस डिस्ट्रिक्ट का विरुद्ध बन रहा है, इसलिए उस व्यक्ति के विरुद्ध में केस आएगा। I think amicus curiae वो पद बोलते हैं, मुझे मालूम नहीं वो टर्म, I think so, मुझे मालूम नहीं। गवर्नमेंट के सुप्रीमेसी को अगर मानते नहीं है तो गवर्नमेंट को नहीं मानते, इस उस हिसाब से उसको क्या किया जाएगा? अरेस्ट किया जाएगा। इसीलिए लोग एक भयभीत के साथ ही किसको देखते हैं? एक डाइ-, डे-, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को देखते हैं। ऐसा है तो परमेश्वर को कैसी देखनी चाहिए? हेलो, इसलिए भजन संहिता कहता है, ओ सेंट्स, भक्त लोगों, पवित्र लोगों, परमेश्वर को भयभीत करो। जो परमेश्वर की भय करता है उसके जीवन में कुछ भी चीजों की कमियाँ परमेश्वर नहीं देगा। क्यों? परमेश्वर की सुप्रीमेसी को वो क्या करता है? मानता है। परमेश्वर के अधिकार को, परमेश्वर की श्रेष्ठता को, परमेश्वर के बड़प्पन को वो क्या करता है? आदर करता है। इसीलिए परमेश्वर उस व्यक्ति को क्या करेंगे? हर जरूरत वाली चीजों से आदर करेंगे। हेलो, प्रेज यू jesus. वो हमारा सर्विस बनता है। इसलिए भजन संहिता कहता है फियर द लॉर्ड, परमेश्वर को भय मानो, परमेश्वर को भय करो। इसलिए बाइबल में एक कहानी बताया गया है, एक न्याय अध्यक्ष था, एक न्यायी था जो बहुत सारे लोगों को न्याय देने की कोशिश करता, मगर वो एक विधवा व्यक्ति उसके पास आकर बार बार आकर उसको क्या किया, मुझे न्याय दीजिए, मुझे न्याय दीजिए, मुझे न्याय दीजिए। मगर उसने कभी भी क्या नहीं किया, उसके बारे में सोचा भी नहीं। तब उसने अपने आप में सोचने लगा, अरे मैं मनुष्य का मानता नहीं, मैं परमेश्वर का मानता नहीं, मगर ये औरत आकर मुझे क्यों इंसाफ मांग रही है। वो किसको भयभीत होना शुरू किया?
उस औरत को भयभीत करना शुरू किया। क्यों? वो औरत किसको भयभीत होकर दिया? परमेश्वर को भयभीत होकर जीवन यापन कर रही थी। इसीलिए उसने क्या किया? उस औरत के लिए न्याय किया। When you start fearing the Lord, तुम जब परमेश्वर को भयभीत के साथ सेवकाई करना शुरू करे, जीवन करना शुरू करे, लोग तुझे देखकर डरना शुरू करेंगे। क्यों? तेरे अंदर की जो भयभीतता लोगों को क्या कर सकता है? परमेश्वर को दिखा सकता है। ऐसा है तो तेरी जीवन में कुछ भी कमियां नहीं आ सकती। इसलिए इसराइलियों को देखने से लोगों को डर लगता था, दो तीन बार सोचते थे। क्यों? इस्राएली किसके भयभीत थे? परमेश्वर के भयभीत थे। परमेश्वर उनका क्या था? चरवाहा था। परमेश्वर उनको चलवाने वाला व्यक्ति था। परमेश्वर के आत्मा के नियंत्रण से लोग युद्ध करते थे। परमेश्वर की आवाज सुन के लोग युद्ध को जाते थे। इसीलिए वो लोग हर जगहों में जीत हासिल था। मगर कुछ कुछ जगहों में वो लोग परमेश्वर को भयभीत ना होने पर, परमेश्वर के विरुद्ध होने पर उनको परमेश्वर क्या कर दिया? हरवा दिए, शत्रुओं के हाथ में पेश करवा दिए। मगर पवित्र लोग, भक्त लोग अपने जीवन को भयभीत के हिसाब से, नहीं तो दानियल को क्या जरूरत थी किसी क-, कैदी राजा के घर गांव में रुककर, देश में रुककर दरवाजा खोल करके प्रार्थना करने की क्या जरूरत? जबकि पा-, राजा ने आदेश दिया, मेरे सिवाय किसी और को क्या मत करो, दंडवत मत करो, आराधना ना करो, नाम मत लो किसी परमेश्वर का। ऐसा आज्ञा देने पर भी शत्रु साम्राज्य में रुककर खिड़की खोलकर दिखा रहा है, परमेश्वर के निकट आराधना करके दिखाने की जरूरत क्या है? दानियल बोल रहा है, मैं I fear the living God, मैं सच्चे परमेश्वर को भय करता हूं। कोई नया राजा आकर मूर्ति को खड़ा करके उसको ही दंडवत करना, उसको ही प्रणाम करना, उसके ही नाम लेना, किसी और का नहीं लेना बोलने से मैं अपना लाइफस्टाइल चेंज नहीं करूंगा, मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता, मैं अपना दर्शन को छुपा नहीं सकता, मैं अपनी जीवन के मकसद को, मैं जी मेरी आत्मिकता को मैं बंद नहीं कर सकता। इसका अर्थ क्या है? इससे पहले भी दानियल प्रार्थना करने वाला एक व्यक्ति था। राजा कुछ आदेश दिए, इसका अर्थ यह नहीं कि मैं अपना प्रार्थना बंद करूं। अरे परिस्थिति नहीं हमारा प्रार्थना बंद करा, प्रार्थना हमारा एक लाइफस्टाइल अभ्यास है। हेलो, क्यों हम प्रार्थना करते हैं? Because we fear Lord. हम परमेश्वर की भय करते हैं। क्यों हम कलीसिया जाते हैं? क्योंकि हम परमेश्वर के भय करते हैं। क्यों हम परमेश्वर की आराधना करते हैं? क्यों हम परमेश्वर के अन्य भाषा में परमेश्वर की स्तुति आराधना करते हैं? क्योंकि हम पवित्र आत्मा को भय मानते हैं। We fear the Holy Spirit, we fear Jesus, we fear the God the Father. पवित्र आत्मा के विरुद्ध झूठ बोलने पर ही एक स्वामी और स्त्री की मौत हो गई।
हेलो, वो सिस्टम है। सो फियर द लॉर्ड, परमेश्वर को भय मानो, परमेश्वर के भय करके जीवन यापन करो। वो एक भक्त का लक्षण है। हेलो, अरे तुम कितना बड़ा इलेक्ट्रिशियन भी हो सकते हो, इसका अर्थ यह नहीं है कि करंट तेरा बाप है। समझ रहे हो मेरी बात? तुम दुनिया के नंबर वन इलेक्ट्रिशियन हो सकते हो, इसका अर्थ यह नहीं है कि करंट तेरा बाप है। करंट को मालूम नहीं है तू इलेक्ट्रिशियन है या नहीं, तू नंबर वन है नंबर टू है, उसको नहीं मालूम। उसको एक ही चीज मालूम है, मैं कल इलेक्ट्रिसिटी हूं, मेरे अंदर से इलेक्ट्रिक करंट मैं भेजूंगा। वो सिक्स वन नाइन हो सकता है, सेवन वन टू हो सकता है, नाइन वन सिक्स हो सकता है, कितना भी फ्रीक्वेंसी हो सकता है। झटका जैसे साधारण व्यक्ति को लगता है वैसे ही इलेक्ट्रिशियन को भी लगेगा। तो अब मुझे सवाल करोगे pastor जी कितने कितने इलेक्ट्रिशियंस को लगते नहीं है? लगता है, लगता है, नहीं है बोल के ऐसा कुछ नहीं है, सबको इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिक करंट लगता है। लग लग के, लग लग के कितने दिनों के बाद जिन जिन को इलेक्ट्रिक शॉक लग गए हैं उनका जीवन का एंड थोड़ा देखो, आइदर हार्ट अटैक नहीं तो कुछ और तकलीफ, कुछ और रोगों से ही साधारण तरीके से बहुत सारे लोगों की मौत हुई है। नॉर्मल डेथ बहुत कम होती है। क्यों? हाई फोर्स करंट उनके शरीर में प्रभावित होकर शरीर के अंगों को क्या करता है? इनवैलिड कर देता है। कलीसिया सोच रही क्या है, जानते हो ना, मैं पवित्र आत्मा पा गया, मैं उद्धारी पा गया, मैं कुछ भी कर सकता हूं। Don't play with the current. ये नॉर्मल झटका नहीं है, झटका लग गई ना, नामो निशान भी नहीं रहेगी। परमेश्वर की भय करो, वो लक्षण बननी चाहिए। अभी पहली शमूएल की किताब दूसरी अध्याय उसकी नवी वचन, first Samuel chapter two verse nine. Hello, परमेश्वर के भक्त को परमेश्वर क्या करेंगे? बोले नहीं, परमेश्वर के भक्त को परमेश्वर क्या करेंगे? संभालने वाला एक परमेश्वर। इसीलिए ना दानियल विदेशी राजाओं में, राजा के राज्य में रुकते वक्त भी परमेश्वर के निकट क्या था, भयभक्ति के साथ जीवन यापन करने पर उसको कहां पे डाल दिया? जीवते सिंहों के बीच में डाल दिया, परमेश्वर उसको बचाए। उसके दोस्तों को क्या किया? आग में डाल दिया, परमेश्वर उसको बचाए। क्यों?
परमेश्वर के भक्तों का, परमेश्वर का पवित्र लोगों का क्या प्रोटेक्शन किसके हाथ में है? परमेश्वर के, परमेश्वर के दूतागण के हैं। परमेश्वर के दूतागण के सेवकाई में हम क्या पा रहे हैं? प्रोटेक्शन पा रहे हैं। इसलिए मैं पवित्र लोगों के विषय में मैं बहुत क्या गर्व से बोल सकता हूं, पवित्र लोग कहीं भी जाकर सेवकाई कर सकते हैं बिना प्रोटेक्शन के, बिना पुलिस प्रोटेक्शन के। हाँ या ना? कैदियों की जगह, कैदियों के स्थान में, डकैतों के केंद्र में, पापियों के झुंड के अंदर पवित्र लोग जाकर क्या बाइबल पकड़कर, नहीं तो ट्रैक्ट्स लेकर जाने की सामर्थ्य थोड़ा देखो। नहीं तो अंडमान निकोबार में किसी जरूरत नहीं है। ऑस्ट्रेलिया की एक बच्चा शादीशुदा भी नहीं है, कोई जरूरत नहीं है कहां जाके मरने के लिए। अन्य जातियों के क्या तीर खा के मरने की जरूरत नहीं है। क्यों? मरते वक्त उसके हाथ में क्या थी? बाइबल थी। उसके नौकर से क्या मिला? बाइबल मिला, आत्मिक, आत्मिक चीजें मिली। क्यों? आत्मिक लोगों को, नहीं तो पवित्र लोगों का सुरक्षा कौन करता है? परमेश्वर रखता है। यह किसकी प्रार्थना है? हन्ना की प्रार्थना है। हन्ना कब यह प्रार्थना कर रही है? जबकि इस्राएलियों में कोई है ही नहीं, क्या भक्त कोई है ही नहीं। सेवकाई करने वाला pastor जी कलीसिया church के अंदर नहीं, कहां बैठे हैं? church के बाहर। हालेलुया, वाह क्या सेवकाई है। अरे तंबू के, मिलाप वाली तंबू के अंदर है सेवकाई, बाहर है। उन जमाने में कौन था वहां के सेवक? एली। उनका काम क्या है? अंदर का काम देखना है। अरे अंदर का काम ना देख के बाहर दे बैठे हैं। बाहर बैठे क्यों है? ना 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 ना, अंदर का चीज बाहर का चीज एक जैसा देखने के लिए, समझे नहीं? फिफ्टी फिफ्टी। अंदर का चीज मतलब प-, प-, परमेश्वर के पवित्र से, पवित्र म-, मंदिर के अंदर की सेवकाई भी होना है, इधर बाहर का काम भी होना है। हेलो, उस समय पर कौन प्रार्थना के लिए आया? हन्ना प्रार्थना के लिए आया परमेश्वर के निकट। काय के लिए? परमेश्वर मैं, मैं मेरी दुखी परिस्थिति में मुझे एक औलाद को दो परमेश्वर, उस औलाद को मैं क्या करूंगा? आत्मिक, आत्मिक संतान के रूप में मैं बदलूंगा, आत्मिक व्यक्ति के री-, रीति में मैं बदलूंगा। Give me a son and I will make him a spiritual person.
एक बच्चा मुझे दो परमेश्वर, मैं उसे आत्मिक व्यक्ति बनाऊंगा, आत्मिक झुंड में तैयार करके रखूंगा। इसलिए उसने क्या विनती के साथ रोते हुए परमेश्वर के निकट प्रार्थना करते समय पादरी साहब ने क्या बोला? वहां पे हालेलुया बोलना है। सुबह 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 सुबह, अरे अब बोलो ये pastor जी कैसे pastor जी है? अरे किसी की प्रार्थना, किसी की हृदय की दर्द, किसी, किसी की मुंह की बोलती किसी दूसरों को दारू पीने वाले की आवाज के समान लगती है, तो वो व्यक्ति कहां गिर गया है सोचो। आत्मिक तौर पर किस परिस्थिति में है सोचो। उन जमानों में औरत लोग क्या नहीं कर सकते, मिलाप वाले तंबू के अंदर नहीं जा सकते, समझते हो? मिलाप वाले तंबू के बाहरी हिस्सों में पानी या चीजें धोना वोना ये सब कर सकते हैं, मगर अंदर नहीं जा सकते, समझ रहे हो? प्रांगण तक वो लोग आ सकते हैं, उसके अंदर वो लोग नहीं जा सकते। उसके अंदर केवल कौन? लेवी होना चाहिए और पुरोहित होना चाहिए, वही उसके अंदर जा सकता है। हाई प्रीस्ट होना चाहिए, नहीं तो लेवी होना चाहिए, तो ही वो लोग उसके अंदर जा सकते हैं। हाँ, आजकल का ट्रेंड, नया ट्रेंड, फीमेल pastors. हेलो, आजकल का ट्रेंड फीमेल pastor. अरे क्यों परमेश्वर के वचन को कुचल डाल रहे हैं लोग? क्यों क्यों मुझे नहीं मालूम पड़ रहा है। फीमेल पास्टरशिप, औरतों का पास्टरशिप कलीसिया में नहीं, एक्सेप्टेड नहीं है, वो ट्रेंड है नहीं। भविष्य वक्ता बन सकती है, प्रार्थना वीर बन सकती है, कलीसिया की एल्डर बन सकती है, pastor नहीं। उदाहरण से सोचो, एक कलीसिया में औरतों के मीट, मीटिंग में एक मर्द विश्वासी आ गया, सोचो एक औरतों के fellowship मीटिंग में एक मर्द आके बैठा तो वचन बोल सकते हैं, मगर उस कलीसिया का एंड उस विश्वासी के द्वारा, अगर वो विश्वासी आत्मिक विश्वासी है तो वही विश्वासी उस कलीसिया को प्रार्थना करके एंड करना चाहिए। वो ट्रेंड है बाइबल का। इसलिए बाइबल कहता है स्त्री पुरुष का क्या है? स्त्री पुरुष का क्या है?
मस्तक है। बाइबल एक ऑर्डर के हिसाब से है, अपने ऑर्डर को मिला के नहीं जाने का। कलीसिया की परिपालन वो pastor की दायित्व है, वो फीमेल नहीं मेल होना चाहिए। इसका अर्थ यह नहीं है कि परमेश्वर भिन्नता दिखाते हैं औरत और स्त्री के, अ, मनु, अ, आदमी और स्त्री के बीच में भिन्नता। नो, आदमी और स्त्री के बीच में भिन्नता नहीं, भिन्नता दिखा नहीं है। कलीसिया में सब कुछ कर सकते हैं, मगर ऑथराइजेशन वो पुरुषों को ज्यादा है। वो क्यों है बोले से वो वैसा ही है, परमेश्वर का वो सिस्टम है। इसीलिए परमेश्वर के दैवत्व में पिता पुत्र पवित्र आत्मा की जो सौभाग्यता में औरत का हिस्सा है ही नहीं है क्या? हाँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं पवित्र आत्मा औरत है, स्त्रीलिंग है, ऐसे बोलते हैं। ओके, मैं मानता हूं, नहीं बोलता नहीं हूं। फीमेलिटी परमेश्वर के ये में दिखा नहीं, मगर फ-, परमेश्वर फीमेल की क्वालिटियां बताते हैं। इसीलिए ना पर-, रेवलेशन के भी पहले अध्याय में बोलते हैं क्या, एक औरत के समान परमेश्वर क्या करते हैं, कलीसिया की क्या करते हैं, लालन पालन करते हैं, राइट। बाइबल कहती है एक मां अपने बेटे को भूल सकती है, बब-, मगर मैं तुम्हें कभी भूलूंगा नहीं, छोड़ूंगा नहीं। क्यों? एक मां की तसल्ली परमेश्वर दे सकते हैं, मां के तत्व ले सकते हैं, मगर औरत को कभी भी डोमिनेंसी बाइबल एक्सेप्टेड नहीं है। कभी भी पुरुष के मस्तक के ऊपर कभी भी औरत खड़ी नहीं हो सकती है। हन्ना प्रार्थना कर रही है क्या, मुझे एक औलाद दो ताकि मैं क्या करूं, उसको मैं परमेश्वर के लिए अर्पण कर सकूं। और वो कॉन्फिडेंस के साथ परमेश्वर के निकट जाकर प्रार्थना करके बोल रही है, परमेश्वर तू क्या, तू भक्तों को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, संरक्षण देता है। और उसके बाद क्या क्या है, दुष्ट लोगों को, हाँ, उसके बाद अपने बल के बारे प-, कभी भी वो क्या नहीं होगा, प्रबल नहीं होगा। तुम्हारा बल कुछ काम नहीं देगा परमेश्वर के सामने, तुम्हारा बल कुछ काम का नहीं। It's a waste of your body. हो सकता है तू 800 किलो 1000 किलो हो सकता है, परमेश्वर के सामने कुछ नहीं तू।
एक छोटा बच्चा चा काफी है 800 किलो वाले आदमी को नीचे गिराने के लिए। देखा ना, दाऊद और गोलियत की कहानी में देख सकते, गोलियत है इतना बड़ा वीर शूर्य अधिकारी आरोग्य सब कुछ था, मगर एक छोटा सा नन्ना सा बालक 17 साल के लड़का मार गिरा दिया, वो भी छोटी सी एक पत्थर से। हेलो, परमेश्वर का बल, परमेश्वर के ऊपर कॉन्फिडेंस, परमेश्वर के ऊपर आश्रय, वो भक्तों का निशाना है। इसलिए कॉम्प्रोमाइज नहीं बनते आत्मिक चीजों में, आत्मिक ही बन के क्या करते, जीवन को चलाने चलते, क्योंकि हमारा भरोसा परमेश्वर के ऊपर है। इसीलिए विश्वासी कहीं भी जाकर सुसमाचार बोल सकते हैं, जहां कहीं भी, जहां पुलिस जाने के लिए डरती है वहां कलीसिया की च-, विश्वासी जाकर ट्रैक्ट दे सकते हैं। क्यों? कॉन्फिडेंस इन गॉड, परमेश्वर के ऊपर आश्रय। जहां मनुष्य जाते नहीं वहां डेविड लिविंगस्टन गए। किनके निकट? ऐसे लोग जो कि मनुष्य को खाते हैं उनके निकट कौन? डेविड लिविंगस्टन जाकर क्या किया? सुसमाचार किया। इंडिया में देखो कौन? विलियम कैरी। जब इंडिया में आया तब औरतों को, अगर मर्द मर गया तो औरतों को जीता क्या करते थे? आग में कुचल डालने के लिए देते। और रीति रिवाजें इतना कन-, घनिष्ठ रीति थी, क्या ऊंचा जात नीचा जात, ऐसे जमाना था। औरतों क्या नहीं कर, ऊपरी हिस्साओं में कपड़ा नहीं पहन पाते थे, वैसे ट-, ट्रेंड थी कौन नीचे जाति के। ऐसे सेवक लोग आकर क्या किए? चेंज किए। क्यों? देश की व्यवस्थाओं को, कॉन्स्टिट्यूशन के रिवाजों को तोड़ डाले, सु-, अंधविश्वासों को तोड़ डाले। क्यों? परमेश्वर के ऊपर भय। नहीं तो विलियम कैरी की क्या जरूरत? वो एक मोची था, जूता बनाने वाला। जूता बनाने के म-, वो इंडिया में आया, ठीक है, वो बिजनेस ओरिएंटेशन में आया, ओके, नहीं है बोल के मैं नहीं बोलता हूं, मगर मकसद क्या थी? सेवकाई। बंगाली भाषा सीखा, सब भाषाओं में उसने तर्जिमा की, सब भाषाओं में परमेश्वर के वचनों। क्यों? परमेश्वर के ऊपर आश्रय, परमेश्वर के ऊपर के भरोसा उसको इंडिया तक लेके आया। मदर तेरेसा कहाँ की यूरोपियन कंट्री की लेडी, इंडिया में आकर कोलकाता में सेवकाई। मिशनरियां क्यों आ रहे? क्योंकि उनको एक चीज की भरोसा है, परमेश्वर मेरा बल, परमेश्वर मेरा कॉन्फिडेंस है, इसीलिए मैं परमेश्वर का भक्त हूं। मैं कहीं भी जा सकता हूं, जहां कोई और जाने के लिए डरता हो वहां मैं धैर्य और साहस के साथ जा सकता हूं। क्यों?
मैं ऐसा एक परमेश्वर को, इसलिए बाइबल कहता है अनुचित समय में परमेश्वर के कृपा सिंहासन के निकट जाने की योग्यता पाया हुआ भक्त कहीं भी जाकर सुसमाचार कह सकता है, कहीं भी जाकर किसी के लिए भी प्रार्थना कर सकता है। हो सकता है वो विरोधी हो सकते हैं, हो सकता है वो उनको सताव देने वाले हो सकते हैं, वो हो सकता है वो लोग अपवित्र व्यक्ति हो सकते हैं, हो सकता है वो एक मर्डरर भी हो सकता है, मगर एक भक्त को जाने की एक कॉन्फिडेंस है। आज ऐसे भक्त लोग क्या किए हैं, किसी की सिक्योरिटी के नीचे रहने की कोशिश कर रहे हैं। हेलो, रोमियो के किताब सोलहवीं अध्याय उसकी दूसरी वचन, Romans chapter 16 verse 2। Hello, पवित्रों को क्या करो, वेलकम करो, वेलकम द सेंट्स। जो पवित्र लोग हैं उनको क्या करना चाहिए, वेलकम करना चाहिए। वेलकम की मतलब उनको जो जो जर-, चीजों की जरूरत है उन चीजों को हमें क्या करना, देने की जरूरत है। मगर इधर लिखने वाले अनुभव में देख सकते हैं कौन है वहां पे, उसकी पहली वचन में फेबो। हम्म, हाँ हाँ, उसके बाद हाँ देखो एक pastor जी एक विश्वासी के बारे में क्या बोलते हैं, रिकमेंडेशन बता रहे हैं। ये कहाँ की है, वो क-, कलीसिया का नाम क्या है, किंक्रिया। किंक्रिया की कलीसिया की एक सदस्य है, उसने क्या किया, रोम में आया था कुछ, कुछ काम के वास्ते, तो उसको कलीसिया नहीं मिली। तो पौलुस ने क्या बोला, एक कलीसिया का एड्रेस देके बोला उस कलीसिया में जाओ, और उस कलीसिया के लोग क्या किए, क्या, उस कलीसिया के लोग इस रिकमेंडेशन के हिसाब से इनको क्या किए, एक्सेप्ट किए। हेलो, कैसे? Receive them with worth and honour, उनको वेलकम करो। भक्तों को क्या करना चाहिए, रिसीव करना चाहिए।
और उनको जो कुछ भी सहायता है जरूरी है वो कलीसिया करना चाहिए, वो हमारा रिक्वायरमेंट है। Praise the Lord. नहीं तो पौलुस को क्या जरूरत किसी के बारे में रिकमेंडेशन देने की? आज तो लोग किसी की भी रिकमेंडेशन सुनते नहीं, pastor क्या किसी की नहीं। हमें क्या करना चाहिए? हमारे अधिकारियों का रिकमेंडेशन को हमें सुनना चाहिए। जो आत्मिक चीजों में हमें चलाते हैं, आत्मिक चीजों के बारे में है, तो हमें वो क्या करना, आदर करना चाहिए। तो ये कलीसिया क्या की, रोम के कलीसिया क्या की, उसको एक्सेप्ट किए। क्यों? pastor साहब को क्या करने पर, pastor साहब की वो अधिकार को गौरवान्वित करने पर, नहीं तो pastor साहब की वो पदवी को क्या किए, मानने पर वो लोग क्या किए, उस औरत को एक्सेप्ट किए। जो कुछ सहायता जरूरी थी वो कलीसिया क्या की, उनको सहायक मन बना के रख दी। हेलो, हो सकते हैं हम कलीसिया के सदस्य हैं, हो सकते हैं हम कलीसिया के बड़े-बड़े लोग हैं, मगर हमें आत्मिक तौर पर चलाने वाले लोगों का बात हमें क्या करना चाहिए, मानना चाहिए। वो हमारे नष्ट के लिए नहीं बोलते, वो हमारे भलाई के लिए बोलते हैं। अब इफिसियों का किताब पांचवें अध्याय उसकी तीसरी वचन, इफिसियों का किताब पांचवां अध्याय तीसरा वचन, the book of Ephesians chapter 5 verse 3। यहां पे प्रेज लॉर्ड बोलना है। फिर एक बार पढ़ते हैं, पांच का तीन। हेलो, पवित्र लोगों को जो करना है वो योग्यताएं मालूम रहना चाहिए। इसलिए यहां पे क्या बताया गया है, जो उनके लिए योग अयोग्य है वो नहीं करना चाहिए। अपवित्रता, फिर अशुद्धता, व्यभिचार, लोभ की चर्चा, हम्म, फिर ये ना हो।
ये, ये सब चीजें क्या नहीं होना चाहिए, हमारे अंदर नहीं होना चाहिए। लोभ, हाँ, अपवित्रता, फिर अशुद्धता, ये सब कुछ हमारे अंदर नहीं हो, पवित्र लोगों के अंदर नहीं होना चाहिए। आ सकती है मगर उसको हमें क्या करना चाहिए, क्लियर करना चाहिए। वही चीज परमेश्वर कलीसिया को बता रहा है, हम पवित्र लोग हैं, हमें अपनी पवित्रता को क्या करना चाहिए, बहुत कायम तरीके से हमें रखने की जरूरत है, क्योंकि हम परमेश्वर के कौन हैं, संतान हैं। परमेश्वर के लिए हमें, परमेश्वर हमें क्या किए, कलीसिया के अंदर एक, एक, एक नामीकरण कर रखे हैं, भक्त नहीं तो पवित्र लोग। पवित्रता के लिए हमें क्या करना चाहिए, निशानी। अपवित्र चीजों को क्या करना चाहिए, दूर हटाने की कोशिश करना चाहिए। वो पैसों की हो सकती है, वो अधिकार की हो सकती है, वो श्रेष्ठताओं की चीज हो सकती है। उस चीज को परमेश्वर के ऊपर आधारित करके हमें अपने जीवन को कंट्रोल करना चाहिए। Securing Christian, protecting Christian. Hello, इसलिए यहां पे नियुक्त रीति से बताया गया कि भक्त अपने आप को क्या करो, फिल्टर करो, फिल्टर आउट। चाय बनाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, फिल्टरिंग करते हैं। क्यों? ताकि उसके अंदर की गंदगी हट जाने के लिए। वैसे ही हमारे आत्मिक जीवन में, पवित्र जीवन में, कलीसिया के साथ योग्यदान पाने पर हमें अपने आप को फिल्टर करना चाहिए। एक बार भक्त बनने के बाद वो भक्त का जो चिन्ह है वो आखिरी दम तक हमें क्या करना चाहिए, कायम रखना चाहिए। इसलिए हमें प्योर, पवित्र बनकर हमारे शरीर, मन और प्राण को हमें क्या करना चाहिए, परमेश्वर के लिए अर्पण करना चाहिए। ये वचनों के द्वारा परमेश्वर हमें आशीष करे। आइए परमेश्वर के निकट हम प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, आज सुबह के समय तेरी वचनों के साथ हमने बहुत सारी चीजों को हमने याद किया। परमेश्वर तेरी वचन हमें कही पवित्रता के लिए हमें परमेश्वर तूने हमें सहायता की है। किसी की सेवकाई को देखकर हम कुड़कुड़ाए ना परमेश्वर, किसी की श्रेष्ठता को देखकर हमारे जीवन में विरुद्धता ना आए, ग्रुपिज्म ना आए परमेश्वर। तेरी अच्छे भक्त बनकर, तेरे पवित्र लोग बनकर हमारे जीवन को चलाने के लिए पवित्रता को परमेश्वर आखिरी दम तक निशानी बनकर रखने के लिए हमें सहायता दीजिए। वैसा एक नाम कलीसिया को दिया, इसलिए धन्यवाद परमेश्वर। उस पवित्रता में हम कायम रहने के लिए, उस पवित्रता के योग्य बनकर जीवन यापन करने के लिए, उस पवित्रता में परमेश्वर को भयभीत होकर जीवन जाने करने के लिए, उस पवित्रता में परमेश्वर तेरी, तेरे, ते, तूने तेरी परमेश्वर के सेवकों को आदर करके मान के चलने के लिए हमें सहायता दीजिए। उसी पवित्रता के हिसाब से अपवित्र चीजों से हमें अलग होने के लिए परमेश्वर हमारे शरीर, प्राण, आत्मा को भिन्नता लाने वाली सब शक्तियों को दूर करके पवित्रता के साथ, कलीसिया के साथ संयम रहने के लिए हमको सहायता दीजिए। आदर और महिमा सब कुछ आपके हाथ में हम सौंपते हैं, यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन।